Welcome to Tax MasterClass. आप देख रहे हैं comprehensive commentary on sales tax and service tax. Tax Dosti videos में हम लोग कवर कर रहे हैं मंडे, वेनसडे एंड फ्राइडे को आप income tax with holding की कॉम्प्रिहेंसिव कमेंट्री देख सकते हैं सिक्स पी एम पर। और एवरी संडे आप देख रहे हैं Sales Tax जो गुड्स के ऊपर लगता है और service tax पंजाब के हवाले से जो सर्विसेज पे लगता है कॉम्प्रिहेंसिव कमेंट्री, और एवरी संडे सिक्स पी एम आप ये देख रहे हैं। हम दोनों लॉज को साथ साथ कंपेयर कर रहे हैं। इस वक्त आप Section 2 देख रहे हैं ऑफ Sales Tax Act 1990, और नॉर्मली tax के जितने भी कवानीन हैं और और भी कवानीन tax के अलावा भी ये पैटर्न या फॉर्मेट फॉलो करते हैं कि सेक्शन 1 में उसका स्कोप होता है कि वो पंजाब में अप्लाई होगा या वो पूरे Pakistan में अप्लाई होगा, इस तरह करके, और इसका नाम क्या है और कब से ये एक्ट अप्लाई होगा या कानून एक्टिव होगा। और Section 2 में डेफिनेशंस दिए होते हैं, जिसका मकसद होता है कि जब लॉ में वो सारे वर्ड्स, जैसे सबसे पहले एक्टिव टैक्स पेयर से हम स्टार्ट करेंगे, तो इससे क्या मुराद है, ताकि किसी को कोई कन्फ्यूजन ना हो। और अगर आप गौर से देखें तो जो tax लॉज हैं उनकी खूबसूरती इस बात में है कि हर चीज़ क्लियरली स्टेटेड होता है tax लॉ में। Tax लगाने के लिए चाहे डायरेक्ट tax हो income tax की तरह या इनडायरेक्ट tax हो सेल्स या service tax की तरह, उसको क्लियर अल्फाज में लॉ की सूरत में सामने होना चाहिए। और हम कंपैरिजन कर रहे हैं, आप देख रहे हैं पार्ट 4 Sales Tax और service tax का। तो डेफिनेशंस में वो कहता है in this act unless there is anything repugnant in the subject और कॉन्टेक्स्ट, यानी कि ये जो मीनिंग्स दिए हुए हैं ये मीनिंग्स जो हैं वो इस लॉ में अप्लाई होंगे। तो एक्टिव टैक्स पेयर जहाँ जहाँ भी जिक्र होगा तो उससे लॉ में क्या मुराद है। और हम बात कर रहे हैं Sales Tax की, यानी कि वो कानून जो मैन्युफैक्चरर, इंपोर्टर, डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर और रिटेलर पर मेनली अप्लाई होता है। और उन सारों का मकसद ये है कि वो tax नहीं बल्कि वो आपके बिहाफ पे tax पे करते जाते हैं। और फिर फाइनली जब आप और मैं एज ए फाइनल कंज्यूमर कोई प्रोडक्ट जैसे पेट्रोल हो गया या कोई खाने पीने की चीज़ें हो गई या मेडिसिन हो गई या आ, कोई इलेक्ट्रॉनिक गुड्स हो गए, तो फिर वो जो फाइनल Sales Tax है वो हम पे करते हैं। और अक्सर इनवॉइस पर जो आपने tax देखा होगा वो Sales Tax होगा, या अब आप जो देख रहे होंगे वो service tax भी हो सकता है। तो दोनों जो है ना अब आ, Pakistan में इम्प्लीमेंटेड है, चाहे आप गुड्स यूज़ कर रहे हैं या सर्विसेज, दोनों पे tax होता है। और वो कहता है कि active tax payer means, means का मतलब है कि यहाँ जो मीनिंग दी है वो कॉम्प्रिहेंसिव है। यहाँ जो चार पॉइंट्स दिए हुए हैं ये जो है क्या कहते हैं, अगर आ, कोई शख्स ये कंडीशंस पूरी करता है तो एक्टिव टैक्स पेयर होगा, अदरवाइज़ वो एक्टिव टैक्स पेयर नहीं होगा। तो Sales tax के कानून में जहाँ भी एक्टिव टैक्स पेयर को कोई बेनिफिट मिला है या कोई पेनल्टीज़ हैं, तो इन लोगों ये लोग जो ये कंडीशंस पूरी करते हैं उस आ, उससे मुराद होगा active tax payer. Active tax payer means a registered person. Registered person की भी डेफिनेशन हम आगे देखेंगे। रजिस्टर्ड पर्सन का मतलब है कि यहाँ सिर्फ एक्टिव टैक्स पेयर की बात हो रही है with reference to sales tax law में FBR के साथ जो रजिस्टर्ड है, क्योंकि Sales tax जो है वो एक फेडरल लॉ है, तो इसको FBR जो है ना इम्प्लीमेंट करती है पूरे Pakistan में, इंक्लूडिंग इस्लामाबाद, यानी हर एक प्रोविंस में। और आज़ाद जम्मू कश्मीर Pakistan का हिस्सा नहीं है, लेकिन उन्होंने भी अडॉप्ट किया हुआ है। और गिलगित बल्तिस्तान भी जो है वो फ़िलहाल Pakistan का हिस्सा नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, तो उन्होंने भी इसको अडॉप्ट किया हुआ है। तो उस लिहाज से ये ये चीज़ें वहाँ भी, ये वाले कानून वहाँ भी अप्लाई होते हैं। वो कहता है who does not fall in any of the following categories, namely, यानी कि ऐसी डेफिनेशन बताई है जहाँ पे उन्होंने चार ऐसी कंडीशंस बताई हैं जिनमें से कोई एक कंडीशन कोई शख्स, कोई रजिस्टर्ड पर्सन पूरा ना कर रहा हो तो वो एक्टिव टैक्स पेयर नहीं रहेगा। वो कहता है who is black listed और whose registration is suspended in terms of section 21। तो यहाँ वो कह रहा है कि एक्टिव टैक्स पेयर, हर registered person active tax payer होगा अनलेस के उसको ब्लैक लिस्टेड कर दिया जाता है या उसकी रजिस्ट्रेशन जो है ना वो सस्पेंड हो जाती है। सेक्शन 21 से मुराद है कि Sales Tax Act 1990 का सेक्शन 21, यही कानून जो इस वक्त हम देख रहे हैं। इस सेक्शन को भी हम देखेंगे ब्लैक लिस्टिंग के हवाले से registration. Fails to file the return under section 26 by the due date for two consecutive tax periods. तो जैसे आपको पता होगा कि Sales tax रिटर्न हर मंथ फाइल की जाती है। एग्जाम्पल ये है कि इस वक्त चल रहा है दिसंबर का मंथ, या आप जब वीडियो देख रहे होंगे शायद दिसंबर जनवरी हो, जिस मंथ या ईयर में भी आप देख रहे हैं, तो दिसंबर का अगर मंथ की बात हो रही है तो फिफ्टींथ ऑफ जनवरी से पहले पहले आपने इसकी टैक्स रिटर्न फाइल करनी है, जहां आपने बताना है आपने कितनी सेल्स की थी, कितनी परचेजेस की थी, और वो सेक्शन 26 में कवर होगा। तो जो शख्स दो कंसेक्यूटिव टैक्स पीरियड्स में ड्यू डेट के बाद पंद्रह पंद्रह जनवरी इस केस में या अठारह जनवरी के केस से ज़्यादा लेट होगा तो वो एक्टिव टैक्स पेयर से निकल जाएगा। और काफ़ी हार्श ट्रीटमेंट है, क्योंकि हो सकता है लेट हो जाए, लेकिन कहने का मतलब ये है कि ऑनलाइन सिस्टम्स जो बनते जा रहे हैं, अब आप दिसंबर 2021 से Sales Tax रिटर्न भी जो है ना वो आप आयरिस में ही फाइल कर सकेंगे अपनी मंथली Sales Tax रिटर्न, जिसकी ये बात कर रहा है सेक्शन 26 के तहत। वो कहता है who fails third condition C, who fails to file an income tax return under section 114, यानी कि ये है income tax जो है रिटर्न आपने साल में एक दफ़ा फाइल करनी होती है अपने टैक्स ईयर के हिसाब से, जो नॉर्मली जुलाई में स्टार्ट होता है और जून में ख़त्म होता है। तो कहता है कि अगर कोई शख्स रजिस्टर्ड पर्सन है और वो रजिस्टर्ड पर्सन जो है वो income tax रिटर्न जो है अपनी फ़ाइल नहीं करता 114 के तहत, तो स्टेटमेंट जो है जो है वो एक्टिव टैक्स पेयर नहीं रहेगा। जिस साल वो नहीं करेगा उस साल वो हो जाएगा। और स्टेटमेंट अंडर सेक्शन 115, इसका मतलब ये है कि टैक्स रिटर्न्स ब्रॉडली दो किस्म की होती हैं। 114 नॉर्मल टैक्स रिटर्न जिसको आप कहते हैं, जिसमें सैलरीड और वो सब कुछ आता है, और वो लोग जिनसे सारा टैक्स डिडक्ट हो जाता है वो एक स्पेशल टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं 115 की। तो इन दोनों में से जो भी उस पर्सन पे यानी कि रजिस्टर्ड पर्सन पे एप्लीकेबल थी वो जो है उस केस में उसने फाइल नहीं की of the income tax ordinance 2000 by the due date. तो अगर वो डीलिस्ट हो जाए तब भी वो एक्टिव टैक्स पेयर नहीं रहेगा, या वो ब्लैक लिस्ट ना भी हो लेकिन वो दो कंसेक्यूटिव टैक्स पीरियड्स में दो महीने तक अपनी रिटर्न इसी कानून के मुताबिक sales tax return late file करे फिर भी वो एक्टिव टैक्स पेयर से इनएक्टिव हो जाएगा। इसी तरह साल के बाद जून के बाद जुलाई अगस्त में वो अपनी टैक्स रिटर्न 114 या 115 की ना फाइल करे ड्यू डेट तक। इस दफ़ा ड्यू डेट 15 अक्टूबर 2021 थी टैक्स ईयर 2021 की, तो उस डेट के बाद अगर उसने फ़ाइल की रजिस्टर्ड पर्सन की, यानी कि जो शख्स गुड्स भी बेच रहा है और ज़ाहिर बात है income tax में तो हर एक ने रजिस्टर होना होता है, तो वो एक्टिव टैक्स पेयर नहीं रहेगा। Who fails to file quarterly or annual withholding tax statements under section 165 of income tax ordinance. तो बेसिकली दो कंडीशंस जो हैं वो इस अपने कानून की या दो कंडीशन income tax कानून की, क्योंकि income tax में तो हर शख्स ने रजिस्टर्ड होना है, इवन नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस जो प्रॉफिट नहीं कमाती उन्होंने भी रजिस्टर होना है। तो फोर्थ कंडीशन ये कहती है, और यहाँ एंड का वर्ड यूज़ हुआ है, मतलब ये है कि इन चारों में से आ, कोई भी एक कंडीशन जो है ना आ, अगर वो कंप्लीट ना करे, या फिर एंड का ये मतलब भी हो सकता है कि ये चारों कंडीशन जो है वो अगर मीट करे तो वो फिर एक्टिव टैक्स पेयर। लेकिन ऐसा जो है कैसे पॉसिबल है, क्योंकि जो है ब्लैक लिस्ट हो जाएगा तो फिर तो उसकी टैक्स फाइलिंग ही नहीं रहेगी। तो कहने का मतलब है ये एंड का वर्ड जो है बहुत सिग्निफिकेंस रखता है। फ़िलहाल हम डेफिनेशन देख रहे हैं कि वो कौन कौन सी कंडीशंस हैं जो अगर आप पूरी कर देंगे तो फिर आप एक्टिव टैक्स पेयर नहीं रहेंगे। अब सेकंड क्वेश्चन जो है, जो मैं आप इस वीडियो में आपके लिए छोड़ रहा हूँ कि ये चारों कंडीशंस पूरी करना ज़रूरी है या कोई एक कंडीशन भी पूरी करे तो वो होगा। फॉर एग्जांपल वो सारी कंडीशंस पूरी कर रहा है, टाइम पे Sales Tax रिटर्न भी फाइल कर रहा है, income tax रिटर्न भी फाइल कर रहा है, लेकिन उस पर अगर क्वार्टरली या annual with holding tax statement लगती थी तो वो उसने फाइल नहीं की, उससे रह गई, भूल गई, उसको पता नहीं था, तो फिर वो आ, जब टाइम पर नहीं फाइल करेगा तो एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट से वो निकल जाएगा और टैक्स वाले उसको रीज़न भी बताएंगे। अब ये बहुत सारे सिनेरियोज़ हैं जो फिर प्रैक्टिकली जब होंगे तो फिर देखना पड़ेगा कि ये डेफिनेशन को कैसे इंटरप्रेट करना है। यानी आपने तो अगर आप एक एडवोकेट हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, टैक्स प्रोफेशनल हैं, तो आपने अपने क्लाइंट को सेव करना है। अगर आप बिजनेस पर्सन हैं तो ये अवेयर होना चाहिए कि कोशिश करें कि चारों में से कोई कंडीशन भी ऐसी ना हो जिसको जो आप मीट कर लें, यानी कोई ऐसा इन चारों में से काम ना हो जो आप जो आपसे हो जाए। ब्लैक लिस्ट होने के लिए भी कुछ एक्टिविटीज़ हैं जो नहीं करनी चाहिए, उन पर बात करेंगे जब वो सेक्शन 21 देखेंगे। इसी तरह फाइलिंग की भी फॉर्मेलिटीज़ हैं, वो सेक्शन 26 में है, वो भी देखेंगे। Income tax 114 अपनी फॉर्मेलिटीज़ और रिक्वायरमेंट्स इंफॉर्मेशन बताता है। इसी तरह विद होल्डिंग की अपनी रिक्वायरमेंट्स होती हैं उसी बिज़नेस की जो जो है क्या कहते हैं रजिस्टर्ड पर्सन की बात हो रही है। ठीक है जी, तो यहाँ से आपके पास मल्टीपल तरीके हैं इस डेफिनेशन के बाद एक्टिव टैक्स पेयर्स में। इसको अगर अंडरलाइन कर दे रजिस्टर्ड पर्सन, तो रजिस्टर्ड पर्सन की डेफिनेशन आप देख सकते हैं, क्योंकि रजिस्टर्ड पर्सन एक टेक्निकल वर्ड है, तो अगर यहाँ डेफिनेशन मौजूद नहीं है तो फिर उस टेक्निकल वर्ड को आप जो है ना डिक्शनरी में देख सकेंगे, लेकिन बेहतर होगा कि अगर वो टेक्निकल वर्ड्स को, बाकी जो ये वर्ड्स हैं कि who does not fall in any of the following categories, ये जो जुमला है ये सिंपल इंग्लिश कह लें या इसमें कोई टेक्निकल वर्ड नहीं है। कैटेगरीज में भी यहाँ पे है। हाँ, जब हम कैटेगरीज कहते हैं तो यहाँ वो कहता है, और यहाँ पे उस चीज़ का जवाब भी आ रहा है कि यहाँ एंड का मतलब ये है कि चारों की चारों कंडीशन पूरी हो रही है, तो कहता है who does not fall in any of the following categories. तो इससे पता चल रहा है नेमली कि इसमें से कोई एक कंडीशन भी ट्रू हो जाए, यानी आप विद होल्डिंग फाइल करना भूल जाएं, अपनी एनुअल रिटर्न हो जाए या ब्लैक लिस्ट हो जाए या सस्पेंड हो जाए, तो आप एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट से निकल जाएंगे। तो मकसद आपको समझाना ये था कि जब आप डेफिनेशंस पढ़ते हैं तो डेफिनेशंस के अंदर बहुत कुछ होता है जो आपको बेनिफिट दे सकता है एज ए बिजनेस पर्सन भी और एज ए टैक्स प्रैक्टिशनर भी। डेफिनेटली जो लोग बिज़नेस कर रहे हैं उनका थोड़ा बहुत इंटरेस्ट इस तरफ होना चाहिए और उनके लिए शायद पॉसिबल नहीं है कि ये सारी वीडियोस देखें, लेकिन फिर भी उनको एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। और अगर कुछ चीज़ें हैं जैसे ये वीडियोस बन रही हैं इस वक्त आप पार्ट फोर देख रहे हैं हमारे सेल्स और service tax का, Tax Dosti वीडियोस में। तो इसमें आपको अगर कोई स्पेसिफिक इस डेफिनेशन पर कोई हेल्प चाहिए थी तो ये वीडियो में हम बात करें। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि अब जब हम पंजाब के कानून पे, service tax के कानून पे जाएंगे तो वहाँ भी पहली डेफिनेशन यही होगी। तो देखें वहाँ क्या रिक्वायरमेंट वो डालते हैं एक्टिव टैक्स पेयर लेने के लिए। लेकिन यहाँ जाने से पहले याद रखें कि बात हो रही है कि sales tax में अगर आप एक्टिव टैक्स पेयर नहीं होंगे तो इसकी मुख्तलिफ पेनल्टीज़ और कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, आप इनपुट tax नहीं क्लेम कर सकेंगे वगैरह वगैरह। तो इसीलिए अब इनपुट tax वगैरह क्या है, तो डेफिनेटली एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग अगर आपकी sales tax की है तो यही समझें कि इंपोर्टर से लेके फाइनल कंज्यूमर तक, रिटेलर से आगे आप और मैं फाइनल कंज्यूमर तक, बेसिकली थोड़ा थोड़ा tax गवर्नमेंट लेती रहती है इंपोर्टर से, मैन्युफैक्चरर से, डिस्ट्रीब्यूटर से, फिर रिटेलर से, और फिर वो जो सारी अमाउंट होती है वो इवेंचुअली जो है उन लोगों ने जो पे की होती है उन वो क्लेम करके आपको चार्ज कर देते हैं। तो जो फाइनल कंज्यूमर होता है, चाहे वो कोई सिटीज़न हो या कोई और बिज़नेस हो, आ, तो वो फिर वो सारा का सारा 16, 17, 19.5% जो भी रेट्स हैं, 5%, 0% वो वो पे करते हैं। अच्छा, अब ये एक्टिव टैक्स पेयर्स का डेफिनेशन भी आ गई हमारे पास। यहाँ से पता चल रहा है कि who does not fall in any of the following, किसी भी एक कंडीशन को नहीं पूरे करेंगे तो ये जो है ना यहाँ पर आज आप एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट में नहीं रहेंगे। अब हम मूव करते हैं जी, जिस तरह मैंने आपको कहा ये आप देखते रहेंगे। ये है Punjab sales tax on services act 2012, और अगर आप इसका बैकग्राउंड जानना चाहते हैं तो basically part one, part two, part three आप देख सकते हैं। पार्ट फोर में हम Section 2 में हैं और इसमें कहता है इन दिस एक्ट, और आगे कुछ भी ऐसी बात नहीं लिखी। तो लिखा है कि जी active tax payer means a registered person, और then again यहाँ रजिस्टर्ड पर्सन का मतलब है इस कानून के तहत जो लोग रजिस्टर होंगे, और इस कानून के तहत वही लोग रजिस्टर होंगे जिनके बिजनेस की एक्टिविटीज़ सेकंड शेड्यूल में ज़िक्र है, यानी कि फर्स्ट शेड्यूल, सेकंड शेड्यूल मुख्तलिफ टेबल्स दिए हुए हैं इस लॉ में, आखिर में एनेक्सचर्स भी कह सकते हैं, उनमें मुख्तलिफ बिजनेस एक्टिविटीज़ है, होटलिंग, टेलीकॉम, शिपिंग, उन सब को जो है जो जो भी उस लिस्ट में शामिल हैं, जैसे राइड हेलिंग सर्विसेज भी उस लिस्ट में शामिल है पंजाब की हद तक, तो वो लोग रजिस्टर्ड पर्सन हैं और उन्होंने अपने कस्टमर को 16% या 5% या जो भी है से service tax चार्ज करना है। एक्टिव टैक्स पेयर का मतलब registered person means a registered person whose registration has not been suspended or blacklisted by the authority. Authority से मुराद Punjab revenue authority, and who has filed his tax return for at least one of the preceding three consecutive tax periods.
बड़ा इंटरेस्टिंग है कि यहाँ रिक्वायरमेंट क्या है। एक तो ये रिक्वायरमेंट है कि एक ऐसा शख्स जो है एक्टिव टैक्स पेयर वो शख्स नहीं होगा जिसकी रजिस्ट्रेशन को सस्पेंड कर दिया गया या ब्लैक लिस्ट कर दिया गया पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी की तरफ से। और ऐसे कौन से बिजनेसेस होते हैं जो कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं जिसकी वजह से tax एवेजन होती है, इसलिए लोग सस्पेंड हो जाते हैं, ब्लैक लिस्ट हो जाते हैं। And who has filed his tax return for at least one of the preceding three consecutive tax periods, और उसने जो है फाइल की है अपनी tax रिटर्न। यहाँ tax पीरियड की बात हो रही है तो आ, यहाँ से मतलब ये लिया जा सकता है कि मंथ्स की बात हो रही है, क्योंकि service tax भी मंथली स्टेटमेंट्स पर फाइल किया जाता है। लेकिन जुमला आ, सुनने में पढ़ने में काफ़ी अजीब है, तो इसको थोड़ा ब्रेक डाउन करते हैं। वो कहता है मीन्स अ रजिस्टर्ड पर्सन, और ये सेकंड कंडीशन देखते हैं। पहली तो अंडरस्टूड है कि वो कह रहा है कि active tax payer means a registered person whose registration has not been, तो इसका मतलब है कि जिसकी रजिस्ट्रेशन ना तो सस्पेंड हुई है ना ब्लैक लिस्ट हुई है, वो एक्टिव टैक्स पेयर है, ठीक है जी। और दूसरा वो कह रहा है कि active tax payer means a registered person who has filed his tax return, जिसने अपनी tax रिटर्न फाइल किया, और यहाँ service tax रिटर्न की बात हो रही है, for at least one of the preceding three consecutive tax periods. इसका मतलब है कि अगर आप जो है एक रिटर्न भी फाइल कर लेते हैं आ, जो है हर तीन महीने में, तो भी आप एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट पे रहेंगे, वरना तो अगर आप चौथा महीना देंगे तो फिर जो है ना आप इनएक्टिव टैक्स पेयर हो जाएंगे, और फिर उसके Punjab sales tax and services act 2012 के तहत उसकी अपनी जो है ना क्या कहते हैं कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, जो पेनल्टीज़ वगैरह की सूरत में होंगे। और आप नहीं चाहेंगे, ऑलरेडी आपके प्रॉफिट मार्जिन्स कम हैं बिज़नेस में, जो लोग भी सक्सेसफुल बिजनेस कर रहे हैं उनको पता है कि जैसे ही लोग ज़्यादा प्रॉफिट कमाने लगते हैं किसी भी बिज़नेस में, चाहे वो ऑनलाइन है, ऑफलाइन है, फिज़िकल बिजनेसेस हैं, सर्विसेज हैं, गुड्स हैं, इंपोर्ट है, तो बाकी लोगों को खुशबू आ जाती है और वो लोग जो है उस बिज़नेस में आ जाते हैं। और कुछ बिजनेसेस शुरू से ही बहुत कम्पिटिटिव थे, जैसे फूड बिजनेस है, हॉस्पिटैलिटी का बिज़नेस है, इस तरह जो है क्या कहते हैं और बिजनेसेस जिनमें शुरू से कंपटीशन है और प्रॉफिट से ज़्यादा जो है ना ब्रांड को मशहूर करना मकसद है। प्रॉफिट जो है होता भी है, लेकिन कहने का मतलब है कि उनमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। एक्टिव टैक्स पेयर जो है फिर पंजाब Sales tax में रहने के लिए आपको एक तो सस्पेंड होने से, ब्लैक लिस्ट होने से बचना है, दूसरा आपने अपनी रिटर्न रेगुलरली फाइल करनी है, ये कहा जा सकता है इस जुमले से। यहाँ पे टाइम पीरियड एग्जैक्टली बताया गया है कि who has filed his tax return for at least one of the preceding three consecutive tax periods.
आ, जो है कि कहते हैं थ्री कंसेक्यूटिव का मतलब है अभी अगर हम दिसंबर में हैं तो नवंबर, सितंबर और अगस्त, ये इस पीछे के तीन महीने हैं और इनमें से मैंने अगस्त की या सितंबर की रिटर्न अगर फाइल कर दी है तो मेरा एक्टिव स्टेटस डिस्टर्ब नहीं होगा। तो ये ज़रा थोड़ा सा लीनियंट या थोड़ा सा जो है ना रिलैक्स्ड कंडीशंस हैं और यहाँ पे नेगेटिव पे नहीं गए, यहाँ पे पॉजिटिव पे गए कि रजिस्टर्ड पर्सन वो है जो सस्पेंड या ब्लैकलिस्ट नहीं हुआ और उसने अपनी रिटर्न फाइल किया। इसलिए इसकी वर्डिंग जो है वो प्रीवियस में जहाँ पे नेगेटिव चीज़ों का जिक्र था कि उनमें से कोई भी एक कंडीशन पर या सिचुएशन में कोई भी आ जाता रजिस्टर्ड पर्सन तो उसका एक्टिव स्टेटस डिस्टर्ब हो जाता और एक्टिव स्टेटस फिर आप समझ सकते हैं कि उसकी वजह से टैक्स कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, पेनल्टीज़ होते हैं। तो ये जो कंपैरिजन हम कर रहे हैं दोनों कवानीन का मकसद ये कि आपको आइडिया हो कि किस तरीके से लॉ बना है और लॉ जो है आप उसको रीड कैसे करेंगे, क्योंकि ये बेसिकली इंटरप्रिटेशन नहीं है, कंस्ट्रक्शन ऑफ लॉ नहीं है, बेसिकली ये रीडिंग ऑफ लॉ है, क्योंकि जो कुछ लिखा है हम उसको सिंपल करके पढ़ रहे हैं। सिंपल इस तरह करके पढ़ रहे हैं कि बैकग्राउंड देख रहे हैं, बिजनेस बैकग्राउंड है इन दोनों कवानीन, ये दोनों बिजनेसेस पे अप्लाई होते हैं जो लोग मुख्तलिफ बिजनेसेस कर रहे हैं, सर्विसेज के और गुड्स बेचने के। तो उस कॉन्टेक्स्ट में इसका क्या मतलब होता है। आपसे नेक्स्ट पार्ट में, आप देख रहे थे पार्ट फोर, पार्ट फाइव में मुलाकात होगी। एवरी संडे सिक्स पी एम आप Tax Dosti चैनल पर Sales Tax और service tax की कॉम्प्रिहेंसिव कमेंट्री देख सकते हैं। आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.